हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? तो एक स्टूडेंट हैं आशा कुमारी, इन्होंने मुझे दो तीन बार क्वेश्चन लिख चुके हैं। ये इन्होंने लिखा है कि मैम मैं B.Sc nursing करना चाह रही हूँ और नंबर मेरे 400 से 500 की रेंज में आ रहे हैं और मैं बहुत परेशान हूँ और कहीं पे एडमिशन नहीं मिल रहा है। नीट के लिए भी अ, मेरे को थोड़ी परेशानी आ रही है और अ, JIPMER Puducherry, पौंडीचेरी भी बोलते हैं कुछ लोग इसको, कि वहाँ पे एडमिशन मिल रहा है। मैं झारखंड से हूँ, इन्होंने लिखा है। और साथ में ये भी लिखा है कि मैम प्लीज़ मेरे को गाइड कर दीजिए, मैं किसी से बात नहीं कर पा रही हूँ इस मामले में, जिससे बात कर पा रही हूँ वो समझ नहीं पा रहा है इस चीज़ को। तो अभी इनके माइंड में कन्फ्यूजन चल रहा है कि मैं इतनी दूर कैसे जाऊँ और है भी ऑफलाइन है, क्योंकि वहाँ पे जाके आपको लैंग्वेज का भी बैरियर इनको लग रहा है। तो ये वीडियो बेटा खास आपके लिए है। और इसमें मैं आपको बताना भी चाहूँगी कि बेटा बात ऐसी है ना कि लाइफ हमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ देता है, उसको कैसे ग्रैब करना है और अपने फियर्स को कैसे ओवर कर, कम करना है, बस यही लाइफ है। आप अगर B.Sc nursing JIPMER Pondicherry में अगर आपका नंबर आ रहा है तो वो बहुत अच्छा इंस्टीट्यूशन है बेटा, वहाँ पे आप जाइए अगर आपके पेरेंट्स आपको सपोर्ट कर रहे हैं तो। लैंग्वेज बैरियर की आप बात भूल जाओ, क्योंकि लैंग्वेज बैरियर बहुत बड़ी बात नहीं है। हिंदी नहीं बोल सकते तो वहाँ पे अगर इंग्लिश भी बहुत अच्छे से नहीं आती तो टूटी फूटी भी बोलोगे तो everyone will understand it. दुनिया जाती है वहाँ पे करने, है ना। और आप हिंदी अच्छे से बोल पा रहे हो तो टूटी फूटी हिंदी हर किसी को समझ आती है, तो इतना कम्प्लेक्स नहीं पालना होता बेटा। झारखंड एक बहुत अच्छी स्टेट है, वहाँ पे देखिए आपके ट्राइबल एरियाज़ बहुत ज़्यादा है, लेकिन कुछ लोग जो दुनिया के one of the most successful people है वो भी झारखंड से निकले हैं। तो आप सबसे पहली बात है अपने आप को अंडर एस्टिमेट ना करो, क्योंकि देखो life is all about struggles, right बेटा। तो अगर आपको देखो, और ना हमें डिसीजंस लेने पड़ते हैं, हमें अपनी सोसाइटी से कहीं कई बार ना खुद लड़ना पड़ता है, उनको शो करना पड़ता है कि हाँ भाई जो आप सोचते हो हम उससे बहुत आगे जा सकते हैं। We can achieve everything in life provided we work hard for that, ठीक है। B.Sc nursing एक ऐसा कोर्स है कि अगर आप इसमें अच्छे से काम करोगे, वैसे तो दुनिया भर के लोग इसमें आ रहे हैं, ठीक है। आप बोलोगे कि सैचुरेशन, सैचुरेशन हर फील्ड में है, बट अगर आप इसको अच्छे इंस्टीट्यूशन से करते हो, कई बार तो आप उसी इंस्टीट्यूशन में प्लेसमेंट मिल जाती है आपको अगर जॉब्स निकलें, ठीक है। दूसरी बात, B.Sc nursing के बाद आप एमएससी नर्सिंग जो आपका पौंडीचेरी का JIPMER है, this is very nice college, यहाँ पे भी सीटें निकलेंगी तो आप कर सकते हो। उसके बाद आप किसी भी कॉलेज में नर्सिंग के लिए बैठ सकते हो। नीट का एग्ज़ाम क्लियर नहीं हुआ कोई बात नहीं, हर किसी, हर कोई बंदा नीट के लिए नहीं बना होता। और एक बात और भी है कि नीट के एग्ज़ाम के लिए आप पे भी डिपेंड करता है कि आप अपना कितना लाइफ के ईयर्स इस एग्ज़ाम को देना चाहते हो, ठीक है। तो वो सब चीज़ें बेटा आप माइंड से निकाल दो, मत सोचो बहुत ज़्यादा कि हाँ भाई ये ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, कुछ नहीं होता है। जब हम जॉब पे भी लगते हैं तो जब हमारी जॉब्स दूर दूर होती है ना, तब भी हमें जाके वहाँ पे पढ़ाई करनी पड़ती है।
ठीक है? तो थोड़ा सा आपने बेटा स्ट्रांग होना, बाकी भगवान है सबका ध्यान रखने के लिए, आपका भी ज़रूर रखेंगे। एंड होप इस वीडियो से आपको कुछ तसल्ली मिली हो। Do like, subscribe and share अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है, so that I also stay motivated to bring more such videos. किसी को कोई कमेंट है, किसी को आ, कोई स्टूडेंट लाइफ से रिलेटेड कोई क्वेरी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। जिसको वीडियो चाहिए आप लिख सकते हो कि kindly make video on this, so I will try to help you out. बाकी भगवान सबका भला करे। हर हर महादेव, जय श्री राम।